नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel में। आज के इस YouTube video में हम जानेंगे कि कैसे हम अपने आंखों के नीचे आए हुए काले घेरे यानी कि डार्क सर्कल से कम वक्त में निजात पा सकते हैं। तो जानते हैं ऐसे कुछ आसान से घरेलू उपचार जिसकी मदद से हम अपने आंखों के नीचे आए हुए काले घेरों से छुटकारा पा सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप प्लीज़ मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस चैनल से जुड़ी हुई हर नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिलती रहे। पहली विधि में आपको इस्तेमाल करना है लेमन जूस यानी कि नींबू का रस। आपको नींबू का रस काले घेरों पे लगाना है और इस नींबू के रस को आपको रुई की मदद से काले घेरों पे लगाना है। नींबू का रस लगाने के बाद आप इसे थोड़ी देर तक अपनी उंगलियों की मदद से काले घेरों पे मसाज करिए और मसाज करने के बाद आप इसे 10 मिनट तक रहने दीजिए। 10 मिनट बाद आप अपने चेहरे को धो लीजिए। हम नींबू का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि नींबू के अंदर स्किन लाइटनिंग प्रॉपर्टी होती है, जिस वजह से वो हमारी त्वचा के कालेपन को दूर करने का काम करता है। हमारी दूसरी विधि में हमें इस्तेमाल करना है बादाम का तेल यानी कि आमंड ऑयल। हमें बादाम का तेल रात को सोते वक्त अपने काले घेरों पे लगाना है और उसे मसाज करना है 2 से 3 मिनट के लिए। 2 से 3 मिनट मसाज करने के बाद हमें इसे रात भर के लिए रहने देना है ताकि वो अपना असर दिखा पाए। अगली सुबह आप अपने आंखों को साफ कर लीजिए पानी की मदद से। अगली विधि में हमें इस्तेमाल करना है पोटैटो स्लाइस यानी कि आलू के गोलाकार टुकड़ों का। आलू के गोलाकार टुकड़ों को आप अपने काले घेरों पे लगाइए और धीरे-धीरे उसे मसाज करिए। आलू के टुकड़ों से जो रस निकलता है वो हमारे काले घेरों से निजात दिलाने में बहुत ही कारगर साबित होता है। हम आलू का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आलू के अंदर स्किन लाइटनिंग एजेंट मौजूद होता है जो हमारी त्वचा के कालेपन को दूर करने में बहुत मददगार साबित होता है। आपको आलू का रस लगाने के बाद 15 से 20 मिनट तक उसे छोड़ देना है। 15 से 20 मिनट बाद आप अपने चेहरे को धो लीजिए। हमारी अगली विधि में आपको इस्तेमाल करना है नींबू का रस और टमाटर का रस। आप 1 चम्मच नींबू का रस और 1 चम्मच टमाटर का रस ले लीजिए। इसका मिक्सचर बनाने के बाद आप इसे अपने काले घेरों पे लगाइए। काले घेरों पे लगाने के बाद आप इसे 2 से 3 मिनट तक मसाज करिए। मसाज करने के बाद आपको इस मिक्सचर को 10 मिनट के लिए छोड़ देना है काले घेरों पे। 10 मिनट बाद आप अपने चेहरे को धो लीजिए। इस विधि का अगर आप वीक में 2 से 3 बार इस्तेमाल करते हैं तो आप देखेंगे कि आपका काले घेरे बहुत कम वक्त में हट चुके हैं। रेगुलर इस्तेमाल करने से आप देखेंगे कि आपके काले घेरे ख़त्म हो चुके हैं।
अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना ना भूलें। I hope इस वीडियो से रिगार्डिंग हर विधि आपको बहुत मदद करेगी। Thanks for watching my video. हम अगली बार जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।